लिमिटिंग रिएजेंट तक किसी को दिक्कत नहीं है, नहीं है ना दिक्कत? दिक्कत गुरुकुल वालों को भी अच्छे से मैंने करवाया ही था वहाँ, ठीक है। उसके बाद तुम्हारी प्रैक्टिस भी बहुत ज्यादा करवा दी थी, ठीक है। शिखर फोर का लिमिटिंग रिएजेंट मैंने लास्ट क्लास में करवाया था और उनका तो मैंने बहुत पहले करा दिया था, ठीक है। गुरुकुल वालों का उनका हो गया था, तो उनको यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं आई थी, मैंने भी देख लिया था। इसके ऊपर एक क्वेश्चन कर लो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन है हंड्रेड एम एल, सारे लिख लेना साथ साथ, hundred M L P H three जिसको हम फोसजीन बोलते हैं, ठीक है। क्या नाम होता है इसका? फोसजीन। धीरे धीरे नाम भी ध्यान रखना, ये फोस्फीन लिख लो, फोसजीन एक ही बात है, ठीक है। Phosphine gas on heating, gas on heating forms P four solid and H two gas. Volume change in the reaction is, volume change in the reaction is, in the reaction is, ठीक है। तो तुम्हें वॉल्यूम चेंज बताना है, रिएक्शन लिख देता हूं मैं, वैसे उसने बता भी दिया लेकिन मैं फिर भी लिख देता हूँ। पी एच थ्री मुझे क्या देगा, पी फोर और एच टू। साथ में मैं तुम्हारे लिए एक चीज बना रहा हूँ, सबको पता ही चल चुका है, ठीक है। उसका मतलब क्या है, एक चीज मैं बनाने जा रहा हूँ, कहाँ भाग गया अपना ये कलर बढ़िया सा, ठीक है। ये बंदों को ये देखते ही माइंड में आ जाता है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, सबको पता है ना इसका मतलब क्या था, डेंजर जोन। डेंजर जोन बोले तो समझ जाओ। बहुत बढ़िया भाई, मेरी भाषा समझने लगे हो सब, बहुत बढ़िया। Balancing is a must, balancing के बिना आगे नहीं बढ़ना। तो इस रिएक्शन में इसका आंसर दे दो, देखते हैं भाई गुरुकुल वाले कहाँ पर अभी बैठे हैं, उन्होंने पढ़ाई छोड़ी या बढ़िया आगे किया। हरसिमरन, ये लिमिटिंग रिएजेंट का क्वेश्चन नहीं है, मैंने वैसे बताया था कि लिमिटिंग रिएजेंट अपना हो गया, उसके तुम्हें नाम पे जाना ही नहीं, तुम्हें किसका क्वेश्चन है, तुम्हें बस इतना ध्यान देना है कि ये क्वेश्चन को मैं करना कैसे है मुझे। अरे वैसे एक बात बताओ, शिखर फोर मैंने तुम्हारा लिमिटिंग रिएजेंट करवाया है या नहीं हुआ था अभी? नहीं हुआ ना? हाँ ध्यान आ गया, लिमिटिंग रिएजेंट हमारी स्टोइकियोमेट्री हुई थी।
ठीक है ठीक है भाई। ये वैसे भी स्टोक्योमेट्री का क्वेश्चन ही है। लिमिटिंग रिएजेंट का नहीं है ये स्टोक्योमेट्री का ही है। लिमिटिंग रिएजेंट से आप स्टार्ट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। सिंपल सा टॉपिक है, गुरुकुल वालों का रिवाइज हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। एक आधा दिन तुम्हारा रिवीजन हो जाएगा, उसके बाद हमारे जो आगे का टॉपिक है वो स्टार्ट कर देंगे कंसंट्रेशन टर्म्स ठीक है, गुरुकुल भाई सब ध्यान से सुन लो, मुझे पता है कि बहुत दिनों से क्या चल रहा है तो कईयों ने पढ़ाई छोड़ भी दी होगी तो एक मौका मिला है। लिमिटिंग रिएजेंट से आगे ही सारा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होता है, जो एप्लीकेशन पार्ट होता है, ठीक है? तो वहाँ से पकड़ लो जिन्होंने नहीं किया था, जिन्होंने कर रखा है, उनको मौका मिल रहा है प्रैक्टिस करने का, ठीक है? तो उनकी एक दो दिन में प्रैक्टिस हो जाएगी, उसके बाद दोनों का कंबाइंड हो जाएगा, ठीक है? मतलब तुम्हारी प्रैक्टिस हो रही है अभी रिवीजन के साथ, ठीक है? लिमिटिंग रिएजेंट ही है, उसके बाद एक परसेंटेज यील्ड बताना है, ठीक है? दो या तीन दिन लगेंगे। इसका आंसर बता दो मुझे, देखते कितने बच्चे कर पाते हैं इसका। जल्दी इसका आंसर बताओ। बोलो भाई। देखते हैं Shikhar फोर आगे निकलता है या गुरुकुल आगे निकलता है। बहुत बढ़िया, एक बच्चे का आंसर आ गया तीशा का। एक बच्चे का आंसर आ गया तीशा का। बहुत बढ़िया। और देखते किसका आता है। भाई अपना वो वो कहाँ गए? अपने क्या नाम था उन दोनों का? गुरुकुल में। मुस्कान का भी आ गया, शगुन का भी आ गया। बहुत बढ़िया यार। लड़कियाँ तो लड़कों को पछाड़ रही हैं पीछे। बहुत बढ़िया। देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को। सिंपल सा क्वेश्चन है। ठीक है, इस क्वेश्चन में मुझे कुछ इतना ज़्यादा करना ही नहीं है। सबसे पहले बैलेंस करना है। अगर मैं बैलेंसिंग पर जाता हूँ, मुझे बता दो, अगर मैं बैलेंसिंग करना चाह रहा हूँ तो यहाँ पर क्या आएगा? पी एच थ्री क्या, पहले ही बताओ, ये तो गैस है मेरी, बोलो हाँ या ना। ये मेरा क्या सॉलिड है और ये मेरी गैस, इतनी बात सबको क्लियर है? इतनी बात सबको क्लियर है, बोलो हाँ या ना। पी फोर सॉलिड होता है, नहीं भी पता मैंने बता दिया। ठीक है पी एच थ्री के आगे क्या आएगा जल्दी बोलो। बैलेंसिंग में पी एच थ्री के आगे क्या आएगा? यहाँ पर फॉस्फोरस फोर है तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? फोर। ठीक है, यहाँ पर अब हाइड्रोजन कितने हो गए? सिक्स, तो यहाँ क्या लगा दूँगा मैं? थ्री। इतनी बात सबको क्लियर है? सबने बैलेंसिंग कर दी, बोलो हाँ या ना। सबकी बैलेंसिंग हो गई, बोलो भाई। ठीक है, उसके बाद देखो सिंपल सा क्वेश्चन है। अब मुझे पता है अगर चेंज इन वॉल्यूम बताना है, मुझे बताओ अगर मान लो ये सॉलिड है, मेरे हाथ में सॉलिड है, सबको दिख रहा है? सबको दिख रहा है मेरे हाथ में सॉलिड है। अगर ये मेरा सॉलिड है, मैं कहूँ इतना ही मैंने मोल्स गैस के ले लिए और इस रूम में छोड़ दिया, सॉलिड क्या होगा? सॉलिड तो आलसी है, बैठा रहेगा, यहीं पे बैठा रहेगा, यहीं पे बैठा रहेगा, यहीं पे बैठा रहेगा। लेकिन जो गैस है पूरी वॉल्यूम को क्या कर लेगी? ऑक्यूपाई कर लेगी।
अब मुझे बताओ, गैस के कंपैरिजन में सॉलिड की कोई औकात है? सॉलिड की कोई वॉल्यूम है? हाँ या ना? सॉलिड की कोई वॉल्यूम है? बोलो भाई, सॉलिड की कोई औकात नहीं है, क्योंकि गैस क्या पूरा एरिया, पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेती है। लोग सॉलिड आलसी है, नीचे यहाँ पे बस बैठा रहेगा, जहाँ पर बिठाया वहीं पे बैठा रह जाएगा। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर इसके फोर मोल्स हैं, ठीक है, तो उससे कितने मोल बन रहे हैं? इसके तीन मोल। स्टोकियोमेट्री मुझे यही कह रही है ना, बोलो हाँ या ना। इसके फोर मोल से थ्री मोल बन रहे हैं, स्टोकियोमेट्री यही बोल रही है, ठीक है। तो अगर ये भी गैस है और ये भी गैस है, तो मैंने तुम्हें क्या कहा था, गैस में हम वॉल्यूम्स के टर्म में चल सकते हैं, बोलो हाँ या ना, याद है नहीं है? गैस में मैं वॉल्यूम के टर्म्स में चल सकता हूँ, तो मैं ये बोल सकता हूँ इसकी फोर वॉल्यूम से इसका थ्री वॉल्यूम बनता होगा, बोलो हाँ या ना। लेकिन मैं ये नहीं बोल सकता इसकी फोर वॉल्यूम से P4 का वन वॉल्यूम बनेगा। रीजन क्या है? रीजन ये है कि ये सॉलिड है और सॉलिड की वॉल्यूम को हम कभी भी कंपेयर नहीं करते गैस की वॉल्यूम से। बोलो इतनी बात समझ गए, ठीक है। तो मैं मोल्स में मैं बोल सकता था यहाँ एक मोल बनेगा, लेकिन जब वॉल्यूम की बात आएगी तो मैं गैस को सिर्फ गैस से रिलेट कर सकता हूँ। इसका फोर वॉल्यूम, इसका थ्री वॉल्यूम, ठीक है। वैसे भी सॉलिड की तो कोई वॉल्यूम होती नहीं है, हमें पता है ना के बराबर होती, मतलब ना के बराबर गैस कंपैरिजन में। तो इसके एक वॉल्यूम से कितना होगा? इसके एक वॉल्यूम से होगा थ्री बाय फोर वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम मतलब कि यहाँ पर जिसकी भी बात हो रही है, तो यहाँ पर मुझे कितना गिवन है, हंड्रेड एम एल। तो हंड्रेड एम एल से कितना हो जाएगा, हंड्रेड एम एल से कितना हो जाएगा, three by four into hundred, कितना बन जाएगा ये, फोर वन जा फोर टू एट, कितना बन गया ये थ्री बाय फोर, ये बन गया फोर वन फोर टू एट और फोर फाइव जा, कितना बन गया सेवेंटी फाइव एम एल। बोलो हाँ या ना, कितना बन गया सेवेंटी फाइव एम एल, बना नहीं बना? अरे रुको, फोर थ्री ट्वेल्व, यहाँ पर सिक्स आएगा, सिक्स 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 सिक्स, मैं भी कहूँ यहाँ पर ये गड़बड़ क्या हो रही है, सिक्स, ठीक है। यहाँ पर फोर इंटू थ्री क्या हो गया ट्वेल्व, यहाँ पर ट्वेल्व आना चाहिए था, तो ये सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर भी सिक्स आ जाएगा, यहाँ पर भी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी सिक्स आएगा, तो कितना बन जाएगा ये मेरा, ये मेरा बन जाएगा भाई, ये मेरा बन जाएगा, ये मेरा बन जाएगा, ये मेरा बन जाएगा वन फिफ्टी एम एल, ठीक है। वहां पे हमने बैलेंसिंग में जल्दी जल्दी में कर दी थी गड़बड़, ठीक है। अब देखो मेरी इनिशियल वॉल्यूम कितनी थी, बोलो इनिशियल वॉल्यूम कितनी थी, मेरी इनिशियल वॉल्यूम थी हंड्रेड एम एल। अब मेरी फाइनल वॉल्यूम कितनी है, ये तो मेरा खत्म हो गया, फाइनल वॉल्यूम होगी मेरी वन फिफ्टी एम एल। तो चेंज इन वॉल्यूम कितना हो गया, चेंज इन वॉल्यूम कितना हो गया वन फिफ्टी माइनस हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा फिफ्टी एम एल। तो आंसर मेरा क्या हो गया फिफ्टी एम एल। तो इस क्वेश्चन से हमने दो बातें सीखी, वो दो बातें क्या थी?
कभी भी सॉलिड की वॉल्यूम से हमें कुछ लेना देना ही नहीं है, क्योंकि सॉलिड की वॉल्यूम नेग्लिजिबल होती है। दूसरी बात, कभी भी अगर मैं वॉल्यूम के टर्म्स में चलाता हूँ तो मैं सॉलिड को कंपेयर ही नहीं कर सकता, ठीक है? तो यहाँ से दोनों बातें यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना देती है चेंज इन वॉल्यूम का। जिन्होंने सॉलिड को भी ले लिया, उनका नाश हो जाएगा। नाश कैसे हो जाएगा? वो इसको भी ऐड कर देंगे और ऐड कर देंगे तो भाई तमाशा हो जाएगा, हंगामा हो जाएगा। बोलो, समझ रहे हो? अब कहियो कि बात माइंड में आ रहा होगा, सर यहाँ पर तो वॉल्यूम था या एमएल हो गया। वॉल्यूम का मतलब कोई भी यूनिट, ठीक है? यहाँ पर मैं सीधा ये भी बोल सकता हूँ फोर एमएल से सिक्स एमएल बन रहा है, क्योंकि उसने एमएल दिया था। अगर ये हंड्रेड लीटर बोल देता तो मैं फोर लीटर से सिक्स लीटर बोल देता। वॉल्यूम मतलब कोई भी यूनिट जिसमें उसने पूछे। क्लियर है बोलो? इतना टॉपिक क्लियर है सबको? फटाफट बोलो। इतनी बात क्लियर है? आगे बढ़ा जाए। बोलो, बहुत बढ़िया।
रहने
अब अपने टॉपिक पर चलते हैं मेन लिमिटिंग रिएजेंट जो इस टॉपिक की जान है। मोल कंसेप्ट के अगर मैं जान बोलूँ ना लिमिटिंग रिएजेंट है।
हाँ।
मोल क्या? पूरी फ़िज़िकल केमिस्ट्री पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पूरी इनऑर्गेनिक मतलब कि हर एक जगह लिमिटिंग रिएजेंट ने तो आना ही आना है।
क्या?
लिमिटिंग रिएजेंट जिसने गलत कर दिया मतलब वो क्वेश्चन तो वैसे ही गलत कर बैठे, क्योंकि उसके आगे कर ही नहीं पाएगा। लिमिटिंग रिएजेंट ही नहीं पहचान पाएगा तो वो क्वेश्चन को कैसे करेगा?
नहीं
तो हेडिंग डाल लो लिमिटिंग रिएजेंट
उस दिन आए थे
लिमिटिंग रिएजेंट बेटा, ये जो गुरुकुल वाले हैं, उनको सुनहरा मौका मिल गया।
इसने देख लिया मैं
चुप हो जाओ जाओ।
सुनहरा कैसे मिल गया? कि भाई वो एक बार ये वाले टॉपिक को रिवाइज कर सकते हैं, क्योंकि फिर उसके बाद अब हमने इसको एडवांस लेवल पर लेके जाना है। ठीक है, उस टाइम पे तो हम बहुत स्लो चले थे, तब तो बहुत टाइम था। लिमिटिंग रिएजेंट स्टार्ट करें बोलो।
चल।
फालतू के मत।
ठीक है स्टार्ट करें। मनन, जो क्वेश्चन था मुझे भेज देना। मनन, वो मैंने SO2 वाला दिया था ना SO2 से बेटर ये क्वेश्चन था, दोनों सेम क्वालिटी उसी की है, ठीक है? तो वो और ये क्वेश्चन सेम ही था, बस वो एक तरह से मैं एग्जांपल ले रहा था, ये क्वेश्चन करा दिया। जो लास्ट क्लास में मैं स्टार्ट करा रहा था, वो उसका क्वेश्चन मैंने यही तो कराया है, वो वॉल्यूम वाला ही करा रहा था, ठीक है? चलो स्टार्ट करते हैं लिमिटिंग रिएजेंट बहुत बढ़िया टॉपिक है, ये बहुत बढ़िया टॉपिक क्या है? मान लो मुझे साइकिल बनानी है, बहुत बड़े एग्जांपल है, मैंने पहले भी ले चुका हूँ, ठीक है? अगर मान लो मुझे एक बाइसिकल बनानी है, ठीक है? आज मुझे एक बाइसिकल बनानी है, ठीक है? पहले भी एग्जांपल ले चुका हूँ, ध्यान से समझना, जिसको उस टाइम पर समझ नहीं आया था वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है?
चल गया।
ये मेरे हायाबुसा के टायर लगे हुए उस पर, ठीक है? और ये मेरे यहाँ जुड़े हुए और यहाँ पे पैडल लगे हुए, ठीक है? अब अगर मुझे इसको बनाना है तो अगर मैं तुम्हें बोलूं इसको बनाने में मुझे क्या क्या चाहिए होगा, ध्यान से देखना। अब मैंने इसको बनाना है तो मैं बोलूँगा कि मुझे व्हील चाहिए, दो व्हील चाहिए, ठीक है, एक हैंडल चाहिए, ठीक है, और साथ में एक सीट भी चाहिए मान लो, ठीक है, और मेरी एक साइकिल तैयार हो जाएगी, बाकी सब मान लो है मेरे पास, समझ रहे हो? अब मैंने तुम्हें क्या क्वेश्चन दिया, मैंने तुम्हें बोला, ध्यान से देखना, मान लो मैंने तुम्हें दे दिए दस व्हील या बीस कर दो, मैंने तुम्हें दे दिए बीस व्हील, ठीक है, और दे दी मैंने एट हैंडल, और दे दी मैंने तुम्हें फाइव सीट्स, मुझे बताओ तुम कितनी साइकिल तैयार कर सकते हो, मुझे बताओ कितनी साइकिल तैयार हो पाएगी। जिसने ये बात समझ ली, लिमिटिंग एजेंट हो गया उसका, समझ लो उसकी बल्ले बल्ले है, बहुत बढ़िया। गुरुकुल वालों से तो मेरे सबसे उम्मीद है वो आंसर दे देंगे, ठीक है। और जो यहाँ वाले हैं Shikhar वाले, उनके भी आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। अगली बार ना ऐसा करना, गुरुकुल वाले ना अपने नेम के साइड में ना जी लिखाना, ठीक है, ताकि मैं पहचान सकूँ कि वो गुरुकुल वाले हैं, क्योंकि इतने सारे नाम है फिर मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। लड़कियों का तो पता चल जाता है क्योंकि भाई वहाँ पर तो सारे लड़के हैं, लड़कों में फिर दिक्कत हो जाती है कि कौन सा Shikhar वाला कौन सा वो है, ठीक है, ताकि मुझे याद भी रहे कि वो Shikhar का है, ठीक है। अभी स्टार्टिंग में ऐसा कराना। तो मेरा आंसर क्या होगा मुझे बताओ, मेरी कितनी साइकिल बन रही? एक ने भी मुझे गलत आंसर नहीं दिया, बहुत बढ़िया बात, आंसर आ गया मेरा 5। अब बात है, अब बात है, क्या मुझे इससे कुछ फर्क पड़ा? नहीं, कुछ भी नहीं फर्क पड़ा। मैंने यहाँ 20 व्हील्स ले लिए, मैं इससे 10 साइकिल बना सकता था, 10 साइकिल मेरी बन सकती थी, लेकिन उन 10 साइकिल में भी 5 साइकिल के पास सीट ही ना हुई तो वो साइकिल कहाँ की हुई? समझ रहे हो? मतलब कि हुआ क्या यहाँ पर, मेरे पास, मुझे बताओ कितने व्हील्स बच गए, ठीक है, मुझे बताओ कितने व्हील्स लेफ्ट हो जाएँगे, बताओ कितने व्हील्स बच जाएँगे, बोलो कितने व्हील्स बच जाएँगे, बोलो, हाँ यार जल्दी बोलो कितने व्हील्स बच जाएँगे। मेरे 10 व्हील्स बच गए, 10 व्हील्स लेफ्ट। अब मुझे बताओ हैंडल कितने बच गए, हैंडल कितने बच गए, हैंडल, हैंडल कितने बच गए बोलो फटाफट। हैंडल बच गए मेरे 3, बहुत बढ़िया, हैंडल बच गए मेरे 3। सीट्स कितनी बची, सीट, सीट कितनी बची, सीट ठेंगा ठेंगा ठेंगा, 0, कुछ भी नहीं बचा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 0। अब मुझे बताओ मेरे पास ये जो व्हील्स है, व्हील्स बचे और ये जो मेरे हैंडल बचे, क्या इनका कोई मतलब बचा? ये तो वेस्टेज हो गई, इनका तो कोई वजूद ही नहीं रहा। उनका रहने से ना रहने से मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि वो ऐसे सड़ रहे हैं, पड़ रहे हैं, जंग लग रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा इन पे, ठीक है। तो ऐसे वाले रिएजेंट्स को हम क्या बोल देते हैं, ऐसे रिएजेंट्स को हम बोल देते हैं एक्सेस रिएजेंट। एक्सेस मतलब फालतू के थे, हमें चाहिए ही नहीं थे, लेकिन जिस जो एक घर का राजा बन गया, इस केस में अगर मैं राजा की बात करता हूँ तो इस केस में मैं राजा किसको बोल सकता हूँ? ये जो मेरी सीट्स थी ये मेरे महाराजा थी। महाराजा क्यों थी? क्योंकि इसने डिसाइड किया कितनी साइकिल बनेगी। व्हील्स मैं चाहे लाखों ले आता, लेकिन राजा कौन रहा, घर में चली किसकी, सीट की। ऐसा कंपाउंड या ऐसा रिएजेंट जिसकी चलती है घर में, मतलब वो ही डिसाइड करता है कि रिएक्शन में प्रोडक्ट कितना बनेगा। उस चीज को हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोलते हैं लिमिटिंग रिएजेंट। तो लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब समझ गए, वो स्पीशी जिसके हिसाब से रिएक्शन को मैं प्रोसीड करूँगा, बाकी चाहे पड़े रह जाए, देखो इतना कुछ पड़ा रह गया, लेकिन जो राजा कौन था, मेरी सीट थी, सीट खत्म तो मेरी साइकिल बनना भी खत्म। ये तो एक्सेस में पड़े रह गए और ये मेरा क्या हो गया, लिमिटिंग रिएजेंट। इतनी बात सबको समझ आ गई बोलो, इतनी बात सबको क्लियर है बोलो, क्लियर है? जिसने ये वाली बात समझ ली उनके बल्ले बल्ले, ठीक है, क्योंकि यही बात थी मेरी लिमिटिंग रिएजेंट की। अब मैं बस इसको केमिस्ट्री में अप्लाई कर दूँगा, बस अब मैं इसको केमिस्ट्री में अप्लाई कर दूँगा। पहले लिख लो लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है, पहले लिख लो लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है। गुरुकुल वालों तुम्हें मैंने लिखवाया था, लेकिन एक बार दोबारा लिख लो, प्रैक्टिस से ही बंदा निखरता है, ठीक है। तो ये मत सोचना हमारा हो गया। जो बंदे ने ऐसा एटीट्यूड रखा कि हमारा हो रखा है भाई मुझे आता है, उसका सिलेक्शन नहीं हो पाता। तुम्हें अपने आप को, ठीक है, डाउन टू अर्थ रखना पड़ेगा कि कुछ ना कुछ तो नया सीखेंगे हर क्लास में, ठीक है। तो इसको अच्छे से समझ लो, लिख लो the reagent, the reagent, ठीक है, ये लिख लेना, लिख लेना, मतलब अच्छे से समझ आ जाता है अगर ऐसा लिख लोगे, बाकी मर्जी, ऐसा ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये यहाँ पर केमिस्ट्री कुछ नहीं था, मैंने डे टू डे लाइफ से कंपेयर किया था और मैं तुम्हें बता रखा है डे टू डे लाइफ से ही कंपेयर करके चलूँगा, ठीक है। लिख लो limiting reagent, the reagent, heading डाल लेना, लिमिटिंग मतलब हेडिंग तो डाल ही रखे, लिख लो the reagent which is, the reagent which is completely, the reagent which is completely consumed, the reagent which is completely consumed in the reaction, the reagent which is completely consumed in the reaction is called limiting reagent, is called limiting reagent. अगला पॉइंट लिख लेना, अगला पॉइंट लिख लेना इसी का, ठीक है, पॉइंट्स में लिखवाऊँगा, छोटी छोटी बातें। The amount of product, the amount of product, the amount of product formed, the amount of product formed, hello, हाँ जी मैम, हाँ जी कर दिया था, कर दिया था, हाँ मैंने उनका टाइम टेबल, टाइम टेबल देख लिया था मैंने उनका। हम्म, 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 हाँ जी, हाँ जी, वो देख लिया मैंने दोनों। हम्म, क्या बोला मैंने? The amount of product form, भाई गुरुकुल वाले तुम्हारी टेंशन हो गई थी कि तुम्हारे पास लिंक पहुँचा नहीं पहुँचा। The amount of product form is decided, is decided by the Raja, by the राजा बोले तो limiting reagent, is decided by the limiting reagent, ठीक है। अब बात है, अब मेरा क्वेश्चन आता है, सबसे पहले क्वेश्चन आता है, अभी तक लिमिटिंग रिएजेंट कहाँ छुपा हुआ था? मैंने उसका जिक्र भी नहीं किया था, मैंने भर भर के रिएक्शंस की थी लेकिन जिक्र नहीं हुआ था। उसका रीजन क्या था, ध्यान से समझ लो। अभी तक मैंने स्टोइकियोमेट्री जब पढ़ाया वहाँ पर मैंने तुम्हें क्या बोला था, ध्यान से समझना, दोनों में हल्का सा माइन्यूट सा फर्क है, बिल्कुल माइन्यूट सा। मैं तुम्हें बोल देता था मेरे पास 20 व्हील्स है, मुझे बताओ कितनी साइकिल बनेगी। तुम सीधा बोल देते 10। मैंने बोला तुम्हारे पास 8 हैंडल है, कितनी साइकिल बनेगी? तुमने कहा 8। मैंने कहा तुम्हारे पास 5 व्हील्स है या 5 सीट है, कितनी साइकिल बनेगी? तुमने कहा 5। तब मैं क्या कर रहा था, ध्यान सुनना, तब मैं तुम्हें एक ही रिएजेंट देता था। तब मैं क्या करता था, सर इसको बंद भी कर देना, ठीक है। उस टाइम पर मैं तुम्हें क्या देता था, सिर्फ एक ही रिएजेंट देता था। अब मैं तुम्हें क्या रिएजेंट दे रहा हूँ, दो दो। अगर मैं दो दो रिएजेंट दे रहा हूँ मतलब क्या हो गया, उन दोनों में पहले क्या होगा, लड़ाई। उन दोनों में अगर लड़ाई होगी इसका मतलब उन दोनों में जीत जाएगा, वो क्या लिमिटिंग रिएजेंट बन जाएगा। पहले मैं एक ही राजा को भेज रहा था और वो राजा ही डिसाइड करता था कितना बनेगा, मतलब एक ही रिएजेंट होता था। अब मेरे पास दो दो रिएजेंट हो गए, रिएजेंट मतलब रिएक्टेंट, ठीक है। अब यहाँ दो दो रिएक्टेंट पहले लड़ेंगे कि मेरी रिएक्शन को कंट्रोल कौन करेगा। होता है ना घर पे, ठीक है, घर पे कौन राजा होता है, किसी की मम्मी किसी के पापा, ठीक है, कि किसी घर में मम्मी की नहीं चलती, किसी घर में पापा की नहीं चलती, ठीक है, ऐसा ही होता है। तो वहाँ पर पहले देखते हैं कौन जीतेगा। तो अगर घर में एक ही मेन बंदा है, ठीक है, अगर मान लो तुम्हारे दादाजी है तो वही राजा है, उनके अलावा आगे किसी की नहीं चलेगी, समझ रहे हो। अगर वहाँ पर एक ही लिख लेना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, नोट बना के लिख लो, ब्रह्मास्त्र बना के। When to use, when to use the concept, the concept of limiting reagent. बहुत इंपॉर्टेंट बात है। क्या हो गया, अटक क्यों गया ये, अटक क्यों गया भाई मैं स्क्रीन पे? चलो भाई वापस जहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ पर मैं कहाँ था, इतना मैंने कहाँ तक बोल दिया था, क्या बोल चुका था मैं, ठीक है, मेरे तो पोज बन गया था, इतनी देर तक अटका रहा।
कुछ ना।
अब मेरा क्वेश्चन था, हमें लिमिटिंग रिएजेंट
कब यूज़ करना है?
को यूज कब करना है, मतलब इस कंसेप्ट को हमें यूज किस टाइम पर करना है, उस बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है। When to use the concept of limiting reagent, ठीक है, तो हमें कब यूज करना है, इस बात को ध्यान से लिख लेना, ठीक है।
जब दो कंपाउंड ये दो से ज़्यादा।
इस बात को मैं क्या बोल सकता हूँ, when, when more than
One
one reactant
reactants are are used.
amount is given, मतलब कभी भी एक से ज्यादा रिएक्टेंट का अगर अमाउंट गिवन होगा तब हमें किस चीज का कंसेप्ट उठाना है, तो मुझे उठाना पड़ेगा लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट, समझ गए। अगर सिर्फ एक का अमाउंट गिवन है तो लिमिटिंग रिएजेंट कहाँ से आएगा, लिमिटिंग तो तब होगा ना जब दो लोग होंगे, जब अकेला ही आएगा तो अकेला तो वैसे ही राजा होता है, तो पूरी रिएक्शन हम उसके हिसाब से चलाएँगे। अब यहाँ पर अप्लाई करना है, अब है पहले when we use the, ठीक है, अगला क्वेश्चन है मेरा, ठीक है, अगला क्वेश्चन है how to predict, how to predict which is the limiting reagent. अगला क्वेश्चन मेरा बन जाता है, मुझे पता क्या चला कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है। साइकिल वाला केस तो सिंपल था क्योंकि तुम्हें मतलब ओरली कर पा रहे थे, लेकिन अगर कुछ ऐसा आ गया जहाँ तुम ओरली कर ही नहीं पा रहे तो तुम्हें कैसे कंसेप्ट को लगाना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, उसका आंसर मिल गया ये रहा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है मेरा ये, उसका आंसर मिलेगा तुम्हारा अगले पेज पर, ठीक है, उसका आंसर मैं अगले पेज पर दूँगा, फटाफट इतना लिखो फिर अगले पेज पर चलते हैं, ठीक है, मैं नेक्स्ट कर दूँगा, अगले पेज पर चलता है, बोले बोले जल्दी लिखो।
लिख लिया? इतना लिख लिया? बड़े आगे फटाफट बोलो। ठीक है, तो हेडिंग डाल लेना इसी में, ठीक है, identification of limiting reagent, identification of limiting reagent. Limiting reagent को कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं? सबसे पहला स्टेप, सबसे पहला स्टेप वही डेंजर वाला है, ऐसा साइन बनाओगे तो ज्यादा याद रहेगा, ठीक है। इसमें मैं वन लिख देता हूँ, स्टेप नंबर वन, ठीक है। स्टेप नंबर वन क्या है मेरा? राइट, सबसे पहला क्या होगा बताओ, क्या होगा? तुम्हें रट चुका है, कभी भी मैं अगर ये खोपड़ी बनाता हूँ उसका मतलब क्या है? राइट द, बोलो भाई, बोलो बोलो भाई, आवाज नहीं आई, बोलो, बहुत बढ़िया। Write the balanced chemical equation, सबसे पहले बैलेंस्ड, मतलब ये तो पूरी हर जगह पर ही बैलेंस्ड इक्वेशन पे चलना ही नहीं है। Write the balanced chemical equation. देखो दो जगह होती है जहाँ पर हमें बैलेंसिंग नहीं करनी पड़ेगी, एक पीओएसी में, ठीक है, और दूसरा इक्विवेलेंट कंसेप्ट, वो आगे पढ़ते होते हैं, ठीक है। मोल कंसेप्ट पूरा बैलेंसिंग पर बेस्ड है, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या है मेरा? स्टेप नंबर टू, ठीक है, तुम्हें ये दो स्टेप्स को चलाना है, तुम्हें अपने आप पता चल जाएगा लिमिटिंग रिएजेंट कौन है। अगला स्टेप क्या है? Divide the given moles, divide the given moles with their respective, with their respective stoichiometric coefficient, stoichiometric coefficients. For example, example पर ध्यान से देखना एग्जांपल को। अगर मैं बोल रहा हूं मेरे पास है H2, ठीक है, प्लस O2, मुझे मिलके क्या देते हैं H2O, ठीक है। इसको बैलेंस कैसे करेंगे? या तो यहाँ पर हाफ लगा दो, ठीक है, या यहाँ पर और यहाँ पर टू टू लगा दो, मर्जी है तुम्हारी, आंसर दोनों सेम आएगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, यहाँ पर टू और टू लगा देता हूँ, ठीक है, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर टू और टू लगा लिया, ठीक है। अब मेरी रिएक्शन बैलेंस है नहीं है, बोलो हाँ या ना, क्या मेरी रिएक्शन बैलेंस्ड है? ठीक है, बैलेंस है रिएक्शन। अब देखो मुझे मान लो ये तो स्टोक्योमेट्री है, ये तो मुझे रिएक्शन ये बता रही है कि मुझे अगर दो मोल एच टू बनाने हैं तो मुझे दो मोल ये चाहिए और एक मोल ये, मतलब ये तो रिक्वायरमेंट है। मतलब अगर एक साइकिल बनानी है तो उसमें दो टायर चाहिए और एक सीट चाहिए और एक हैंडल चाहिए, वो उस साइकिल बनने की, एक साइकिल बनने की रिक्वायरमेंट है। वैसे ही यहाँ पर दो पानी के मॉलिक्यूल्स बनाने हैं अगर, तो एक मोल एच ओ टू और दो मोल एच टू देने ही पड़ेंगे, वो उसकी रिक्वायरमेंट है। लेकिन अब मैंने क्या किया, मान लो मैंने तुम्हें इसके दे दिए पांच मोल्स इसके दे दिए, मान लो मैंने तुम्हें दे दिए सिक्स मोल्स या इसके मान लो टू मोल्स। अब मेरा तुम्हारे से क्वेश्चन है कि मेरी रिएक्शन का राजा कौन है, मतलब किसके हिसाब से रिएक्शन को मैं चलाऊँगा, समझ रहे हो? अब मेरी रिएक्शन किसके हिसाब से चलेगी, ठीक है। तो अगर मैं चेक करना चाहूँ किसके हिसाब से रिएक्शन चलेगी, तो तुम बताओ किसके हिसाब से चलेगी, बोलो भाई। हैंड रेज ना किया करो, ठीक है, वो ना फिर तुम्हारी चैट नहीं दिखती, हैंड रेज के आगे, चैट के आगे आ जाता है, ठीक है। हैंड रेज वंश, आगे से हैंड रेज ना किया करो, ठीक है। देखो कैसे करना है, मैं तुम्हें क्या तरीका बताया अभी, ध्यान से देखो वो तरीका क्या है मेरा। मुझे पहले बताओ लिमिटिंग रिएजेंट लगाना है या नहीं लगाना। मान लो अगर मैं तुम्हें ये ना देता, हेलो हेलो हेलो, बोलो भाई, ठीक है। मान लो मैं तुम्हें ये ना देता तो क्या मैं लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट लगाता, बोलो हाँ या ना। अगर मैं खाली H2 देता तो मुझे लिमिटिंग रिएजेंट नहीं, मुझे सिंपल स्टोकियोमेट्री से बताना था कि मेरे दो मोल H2 से कितने बन सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब मैंने तुम्हें दोनों दे दिए, अगर दोनों दे दिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले कंसेप्ट ऑफ लिमिटिंग रिएजेंट लगाना पड़ेगा। वो कंसेप्ट मुझे क्या कहता है, जो गिवन मोल्स है, ये मेरे गिवन मोल्स है, divide the given moles with their respective stoichiometric coefficient, ठीक है। तो ये मेरे गिवन मोल्स है, उसको मैं उसकी स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करूँगा। ये मेरे गिवन मोल्स हैं, उसको उसकी स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करूँगा। यहाँ पर अगर मैं डिवाइड करता हूँ मेरा क्या आ जाएगा, फाइव बाई टू। इसको अगर मैं डिवाइड करता हूँ क्या आ जाएगा, टू बाई वन। तो ये मेरा कितना बन गया, टू पॉइंट फाइव, और ये कितना बन गया, टू, ठीक है। अब मेरा स्टेप नंबर थ्री है, स्टेप नंबर थ्री है the lower value will be the limiting reagent. अब इन दोनों में छोटी वैल्यू कौन है, टू छोटी है या टू बाई पॉइंट फाइव छोटी है? आंसर है टू छोटी है, तो मैं लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा, मेरा लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा ओ टू। तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, ये मेरा क्या हो गया, लिमिटिंग रिएजेंट। सबको ये फंडा क्लियर है? सबको ये फंडा क्लियर है? बोलो, सबको ये फंडा क्लियर है? लिमिटिंग रिएजेंट पहचान गए? बोलो। जैसे लिमिटिंग रिएजेंट मैं पहचानूँगा, ध्यान समझना, जैसे लिमिटिंग रिएजेंट पहचाना, दूसरे को तो घर से बाहर निकाल दो, उसकी तरफ देखना भी नहीं है। अब मेरा जो प्रोडक्ट है वो राजा डिसाइड करेगा, और यहाँ राजा कौन हो गया, मेरा O2। अब मुझे जब रिएक्शन को चलाना है, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, जब भी मुझे अगर मान लो रिएक्शन को चलाना है तो मुझे बस इसको देखना है, इसको देखना है बस, उसको तो देखना भी नहीं है क्योंकि लिमिटिंग रिएजेंट ये है। अब मैं देखूँगा एक मोल से मेरे दो मोल बनते थे, ध्यान से समझना, एक मोल से मेरे दो मोल बनते थे H2O के, ठीक है, तो दो मोल से कितने बनेंगे, एक से दो, तो दो से कितने, चार मोल्स।
समझ रहे हो? लेकिन लेकिन अगर मैं इसके हिसाब से चल लेता H2 के हिसाब से, सोच के देखो, अगर मैं H2 के हिसाब से चलता तो मुझे क्या आंसर मिलता? दो से मुझे मिलते हैं दो मोल तो पाँच से कितने मिलेंगे? पाँच मोल। और मेरा यहाँ से कितना आ रहा है आंसर? चार मोल। यहाँ से आ रहा है पाँच मोल। तो अगर मैं H2 के हिसाब से चलता तो मेरा आंसर भी लगाता। तो इसका मतलब क्या हो गया? अब बात है H2 के साथ में चलने पे आंसर अलग क्यों आ रहा है? क्योंकि ये तो एक्सेस में है। मतलब ये जो मेरा साइकिल वाला बात मैंने बताई थी, मेरे जो दस टायर बच गए थे, वो मुझे पाँच साइकिल और दे सकते थे, लेकिन ये पहले ही खत्म हो गया था उसके अंदर भी। समझ रहे हो? तो यहाँ पर भी ये सीन हुआ कि ये मेरा आंसर जो इससे आएगा वो गलत होगा। मेरा जो आंसर O2 से आ रहा है, जो लिमिटिंग रिएजेंट मुझे आंसर देगा, वही मेरा आंसर सही होगा। समझ गए बोलो? समझ गए? समझ गए बोलो? अब मैं तुम्हें अगर एक चीज़ बोलूँ, ध्यान से समझना कि कितना मेरा H2 बचा होगा, कितना H2 मेरा बच गया होगा तो कैसे निकालेंगे? फिर मैं राजा के पास जाऊँगा, राजा जी बताओ, आपने कितने H2 के साथ रिएक्ट किया? वो कहेगा, समझा, मैं स्टोक्योमेट्री से बताता हूँ कि मैंने कितना रिएक्ट किया है H2 के साथ। तो मैं स्टोक्योमेट्री पे चला जाता हूँ दोबारा से। स्टोक्योमेट्री मुझे क्या बता रही है? इसका एक मोल O2 इसके दो मोल H2 का रिएक्ट करता था। ठीक है, राजा तो यही है, इसी से, इसी के रिस्पेक्ट में चलना है मैं। इसका एक मोल O2 दो मोल H2 से रिएक्ट करता है। ठीक है तो मेरे जो दो मोल है लिमिटिंग रिएजेंट तो ये है तो दो मोल कितने से रिएक्ट किया होगा? एक मोल दो से दो से दो कितने से क्या होगा? चार मोल H2 से। मतलब क्या हो गया? मेरा चार मोल H2 खत्म हुआ होगा। बचा कितना होगा? बचा कितना होगा? मेरा पाँच मोल था। बचा होगा वो मेरा एक मोल, क्योंकि चार मोल तो यूटिलाइज हो गया। तो मेरा क्या बन जाएगा यहाँ पर? चार मोल तो खत्म हो गया, ठीक है? ये क्या हो गया मेरा यूटिलाइज्ड? बचा कितना होगा? बचा होगा मेरा वन मोल लेफ़्ट। सबको ये वाली बात समझ आ गई? सबको इतनी बात समझ आ गई? सबको इतनी बात समझ आ गई? अब देखो, ये तो खिचड़ी सी पक गई है, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा लिख दिया है। मतलब हमें समझ नहीं आ रहा हमने क्या निकाला है। इसको लिखने का तरीका बताता हूँ, जो सबसे आसान होता है उसको रीड करने में मज़ा आता है। ठीक है, ये तो खिचड़ी पक गई है। ठीक है, मुझे भी दिख रहा है। ठीक है, मुझे भी दिख रहा है खिचड़ी पकी हुई है। हमें क्या करना है, इसको लिखने का भी ढंग सीखना होता है। वो लिखने का ढंग क्या है, आइए देखते हैं। पहले ये भी नोट कर लो ताकि तुम्हें बड़ा मेथड करना हो तो ऐसे ही करना है। फिर लिखने का तरीका बताता हूँ, इसमें जो समझ आ रहा है वो लिख लो। लिखना कैसे, क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है वो इसके बाद बताता हूँ। ये तो मैंने पूरा बता दिया कितना बड़ा बड़ा स्टोक्योमेट्री चला के। ठीक है, लिख रहा है कोई या नेक्स्ट कर दो? कोई लिख रहा है या नेक्स्ट कर दो बोलो? नहीं लिख रहे?
ठीक है, वरना स्क्रीनशॉट ले लो अगर कोई है। चलो दिखा रहा हूँ ध्रुव, एक बार दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। मेरा क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन क्या आएगा, ठीक है, मैंने कौन सा क्वेश्चन दिया था, मैंने H2 वाला दिया ना, तो H2 वाला ले लेते हैं। ठीक है, H2 plus O2 giving two H two, ठीक है, वो मुझे बता देगा कि मैंने ये कितना लिया है, इसको मैंने कितना लिया था, एक बार सेम ले लेता हूँ। ये मैंने लिया था 5 मोल और ये लिया था 2 मोल, ठीक है, ये मैंने लिया था 5 मोल, ये लिया मैंने 2 मोल, ठीक है। सबसे पहले चुपके से साइड में जाओ, लिमिटिंग रिएजेंट निकाल के आओ, ठीक है, वो बीच में गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, वो साइड में होना चाहिए रफ वर्क में। कैसे निकालेंगे लिमिटिंग रिएजेंट, मान लो मेरी रफ साइड है, ठीक है, सिखा रहा हूँ तरीका। 5 मोल है, given moles divide by stoichiometry 2.5, 2 moles divide by stoichiometry 2, तो लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो गया, 2 वाला। तो सबसे पहले इसको लेबल कर दिया करो कि ये मेरा लिमिटिंग रिएजेंट है। ये जैसे मैं लिख रहा हूँ ऐसे लिखना सबने, पहले बता रहा हूँ क्या लिख दो इस पे, लिमिटिंग रिएजेंट। इतनी बात समझ गए, इतनी बात समझ गए, वो साइड में जाके किया और यहाँ पर अपना लिख दिया, ठीक है। अब देखो, अब मुझे क्या लेके आना नीचे, अब जो मैंने ऊपर लिखा है उनको नीचे उतार दो, उनको नीचे उतार दो। ये 5 मोल है, ये 2 मोल है, और स्टार्टिंग में अभी कुछ भी नहीं है, ठेंग है, क्योंकि जब मैं दोनों को डालूँगा time t is equal to zero पे ठेंगा होगा, ठीक है। तो मैंने मान लिया अभी कुछ भी नहीं बना और ये हो रही है, बिल्कुल फील करो रिएक्शन हो रही है। अब मैंने पहचान लिया ये लिमिटिंग रिएजेंट होगा O2। अगर कोई लिमिटिंग रिएजेंट होता है वो पूरा खत्म होता है नहीं होता। पिछले केस में हमारे जो हैंडल थे वो बिल्कुल खत्म हो गए थे, या वो सी टी सी जो भी मैंने लिमिटिंग रिएजेंट लिया था, तो ये तो मेरा बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ऐसे डैश डाल दूँ, खत्म है बिल्कुल। बोलो समझ रहे हो, ये तो मेरा पूरा खत्म हो गया। क्लियर है बोलो इतनी बात। ये तो मेरा खत्म होगा क्योंकि लिमिटिंग रिएजेंट है, लिमिटिंग रिएजेंट हमेशा खत्म ही होगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। जो लिमिट लगा रहा है वो तो खत्म ही होगा। अब मेरा क्वेश्चन है कितना बनेगा, कैसे लिखना है, मैं तुम्हें पिछली बार भी शॉर्टकट सिखा रखा है, ठीक है। एक मोल से दो मोल बनता है, ठीक है, छोटा सा साइड में करके दिखा रहा हूँ। एक मोल से दो मोल बनता है, तो दो मोल से कितने बने होंगे, चार मोल, ठीक है। तो लिखना कैसे है, मैं तुम्हें सिखा रखा है, इसकी स्टोक्योमेट्री डिवाइड बाय इसकी स्टोक्योमेट्री इनटू this, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, two by one into two, answer क्या हो जाएगा, फोर मोल्स।
समझ रहे हो? मैंने पिछली क्लास में सिखाया था कि देखो एक से दो दो से चार तो हमने क्या किया? एक से दो आया, ठीक है, एक से दो तो एक से दो आया तो दो से कितना होगा? Two by one into two two four moles हो गया। अब ये देखते हैं कितना खत्म हुआ होगा, ठीक है, अब इस पर आते हैं, कितना ये खत्म हुआ होगा। दो से, ध्यान से समझना, दो से बनता है दो तो पाँच से कितना बना होगा? ओ सॉरी अब इस पर आते हैं, दो मोल, एक मोल से दो मोल रिएक्ट करता है, एक मोल से दो मोल रिएक्ट करता है तो दो मोल से कितना क्या होगा? तो लिख लो इसको, देखो, एक मोल से दो मोल रिएक्ट करता है तो दो मोल से कितना क्या होगा? चार। तो मेरा था ये पाँच पाँच में से चार कर गया रिएक्ट, बचा कितना? वन मोल। तो मेरा लिखने का तरीका क्या हो गया? एंड में एंड में जो मेरा एक कंटेनर बचा, उसके अंदर मुझे चार मोल इसके मिलेंगे, ये कुछ भी नहीं मिलेगा, और एक मोल इसका मिलेगा। लिखने का तरीका होता है ये, समझ रहे हो? लिखने का तरीका होता है ये, बिल्कुल रिएक्शन को चलाना सीखना है तुम्हें। इक्विलिब्रियम में इसको हम बहुत यूज़ करते हैं, ठीक है, हर चैप्टर में इसको यूज़ करते हैं, समझिए। ये सारा माइंड में कैलकुलेशन करनी होती है, ये फोर मोल्स कैसे आया, वन मोल कैसे आया, ठीक है, समझ गए? इतनी बात जल्दी बोलो, इतनी बात समझ गए। अब तुम्हारी बारी है, मैं तुम्हें पूरा कंसेप्ट समझा दिया लिमिटिंग रिएजेंट का, अब क्वेश्चंस तुम्हें करने हैं, तो क्वेश्चन लिखो, एक दो क्वेश्चंस तुम्हारी प्रैक्टिस पर अब डिपेंड करता है। क्वेश्चन लिखो, इफ क्वेश्चन लिख लो, चलो मैं लिख ही देता हूँ। If one mole of ammonia, ammonia बोले तो NH3, and one mole of O2 are mixed, then how many moles of NO will be formed? ठीक है, तो रिएक्शन भी लिख देता हूँ, वैसे ये रिएक्शन दे भी सकता है वो, ठीक है। NH3 plus O2 giving NO plus water. अभी के लिए मैं तुम्हें रिएक्शन भी बैलेंस करके दे देता हूँ, सिर्फ अभी के लिए, वैसे पेपर में नहीं भी आ सकती। यहाँ फोर आएगा, यहाँ फाइव, यहाँ फोर और यहाँ सिक्स। मैंने आधा काम तुम्हारा कर दिया, अब आधा काम तुम्हारा बचा, कर दो इसको। बहुत बढ़िया रोहित, रोहित का आंसर भी आ चुके हैं, बहुत बढ़िया।
सबसे पहले मुझे क्या करना है, जो जो गिवन अमाउंट है उनको लिख लो। गिवन अमाउंट मेरे कौन कौन है? एक मोल ये है, ठीक है, और एक मोल ये है। तो कोने में जाओ पहले, कॉर्नर में जाओ, चेक करो कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन है। कौन आएगा लिमिटिंग रिएजेंट बोलो? लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा? लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा भाई? लिमिटिंग रिएजेंट बताओ कौन होगा भाई? क्या कर रहे हो तुम? लिमिटिंग रिएजेंट पूछ रहा हूं मैं तुमसे, इतने गलत आंसर। भाई क्या कर रहे हो? देखो कितना अमाउंट गिवन है, वन, ठीक है, एन एच थ्री की बात करता हूं, वन डिवाइड बाय फोर, और ओ टू में क्या होएगा? वन डिवाइड बाय फाइव। छोटी वैल्यू कौन है? छोटी वैल्यू किसकी है? छोटी वैल्यू बताओ किसकी आएगी भाई? जो मैं पहले पूछ रहा हूं वो बताओ भाई। छोटी वैल्यू साफ साफ दिख रहा है ओ टू है, तो लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा? O two. तो मुझे बताओ ये एन एच थ्री क्यों बोल रहे हो कई बच्चे? भाई जिसकी वैल्यू छोटी होगी वही तो लिमिटिंग रिएजेंट होगा, मैंने बताया तो है पीछे। तो लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा? O two. तो पहले इसको मार्क कर लो, मेरा लिमिटिंग रिएजेंट कौन है? O two, ठीक है, मार्क कर लो, ये मेरा लिमिटिंग रिएजेंट। जैसे मैं लिख रहा हूँ तुम्हारे नोट्स में ऐसे ही होना चाहिए, मुझे सबने नोट्स भेजने, क्योंकि अगर तुमने गंदी तरह से लिखा तो, तो क्वेश्चन ही नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब मेरा क्वेश्चन है कितने एनओ बने होंगे, मतलब मुझे एन एच थ्री को तो देखना भी नहीं है, एन एच थ्री चाहे भाड़ में, क्योंकि घर पे उसकी चलनी नहीं है, चलनी किसकी है? ओ टू की। तो सिर्फ मेरा फोकस किस पे होगा? ओ टू पे, ठीक है। अब ओ टू पे फोकस करते हैं, मुझे पता है फाइव से बनता है फोर, ठीक है, तो मेरे पास है ये कितना है? वन मोल, और ये भी कितना है मेरे पास? वन मोल, ठीक है। लिमिटिंग रिएजेंट ये है तो मुझे देखना भी इसको है, ठीक है। तो मुझे पता है फाइव से बनता है फोर, तो एक से कितना बनेगा? देखो फाइव से फोर, तो एक से कितना? Four by five, this divide by this into this, कितना बन जाएगा? Point eight moles will be the answer. समझ रहे हो? बोलो समझ गए सब? अगर मैं बोल देता कितना एच टू बनेगा, एच टू भी बता दो कितना बनेगा, एच टू भी बता दो कितना बनेगा। देखो मैं शॉर्ट ट्रिक दोबारा से बता रहा हूँ, वो जो शॉर्टकट होता है ध्यान से समझ, दोबारा बता रहा हूँ। मान लो ये मेरा ए ए है, गिविंग बी पी है, और तुम्हें मान लो ये कुछ एक्स अमाउंट गिवन है, ठीक है, एक्स अमाउंट गिवन है, तो ये कितना बना होगा, तो तुम्हें करना क्या होता है, B divide by A into X. तो यहाँ पर क्या आ जाता है मेरा, B divide by A into X. यही तो करते हुए आ रहे हैं, समझ रहे हो कि इसकी स्टोक्योमेट्री जिसको निकालना है डिवाइड बाय जिसके रेफरेंस में निकाल रहे हैं उसकी स्टोक्योमेट्री और इंटू जितना उसका अमाउंट है। अब ये बता दो ये कितना आएगा, इसके लिए अगर मैं निकालना चाहूँ कितना बनेगा, six divide by five into one, कितना बन गया वो, फाइव वन फाइव, वन पॉइंट टू मोल्स। सबको क्लियर है बात? सबको बात क्लियर है? बोलो, सबको इतनी बात क्लियर है? बोलो, बढ़े आगे। अगला क्वेश्चन लिखो, अगला क्वेश्चन लिखो भाई, अगला क्वेश्चन लिखो। व्हेन लिख लो, when 30 grams, when 30 gram of Mg, when 30 gram of Mg and 32 gram of O2 and 32 gram of O2 reacts, reacts how many grams, how many grams of MgO are formed, how many grams of MgO are formed। ठीक है, दोबारा बोल देता हूँ, Mg और मैंने O2 लिया है, उनसे रिएक्ट करके मेरा MgO बनता है, सबको पता होगा, नाइन टेंथ में पढ़ते हो तुम। ठीक है, Mg मैंने कितना लिया है, 30 ग्राम। ठीक है, Mg मैंने लिया 30 ग्राम और ये लिया मैंने 32 ग्राम। सबसे पहले क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है, बोलो हाँ या ना, क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है? नहीं है, तो पहले बैलेंस करना पड़ेगा। करो बैलेंस, क्या होगा, या तो यहाँ पर वन बाय टू लगा दो, या यहाँ वन बाय टू लगा दो, या यहाँ पर भी टू लगा दो और यहाँ पर भी टू लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, जिनको दिक्कत है फ्रैक्शनल से वो यहाँ पे टू और टू लगा दो। ठीक है, तो टू वन टू हो गया यहाँ पर। अब मुझे बताओ, जब तुम्हें लिमिटिंग रिएजेंट निकालना है तो कौन होगा? सबसे पहली बात, ध्यान कान खोल के ध्यान में रख लो, ये नहीं है थर्टी डिवाइड बाय टू कर दो, हमें मोल्स को करना होता है। ये तुम मास से पंगे ना लेना, पहले मास से मोल्स निकालो, समझ रहे हो, पंगे ना लेना। कभी तुम्हें बस दिखा कि थर्टी को टू से डिवाइड कर दो और थर्टी टू को वन से डिवाइड कर दो, ऐसा नहीं करना। पहले मोल्स निकालने पड़ेंगे, थर्टी ग्राम में कितने मोल्स है। मुझे बताओ थर्टी ग्राम में कितने मोल्स होंगे इसके, इसका मोलर मास कितना होता है एमजी का, ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो कितना बन जाएगा, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो कितना बन जाएगा वन पॉइंट फोर वन जा four, one point two five moles, यही आएगा बोलो।
ठीक है, और इसके कितने मोल्स आएँगे? इसके कितने आएँगे? थर्टी टू गिवन मास ये हो गया डिवाइड बाय मोलर मास तो आंसर कितना हो जाएगा? वन समझ रहे हो? तो यहाँ पे मेरा क्या आ जाएगा? 1.25 मोल्स और ये वन मोल अब मेरा तुमसे क्वेश्चन है लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा? अब मेरा तुमसे क्वेश्चन है लिमिटिंग रिएजेंट कौन होगा? देखते हैं, अब कितने समझ पाते हैं। देखो लिमिटिंग रिएजेंट के लिए दोबारा से कॉर्नर में जाना है ढूँढने के लिए तो क्या बन जाएगा मेरा लिमिटिंग रिएजेंट अगर मैं एमजी की बात करता हूँ तो क्या करना है मुझे 1.25 डिवाइड बाय टू पूरा सोल्व नहीं करने बैठ जाना, ठीक है? और O2 की अगर मैं बात करता हूँ O2 कितनी वैल्यू आ रही है? वन बाय वन तो मुझे बताओ 1.251 से तो छोटा ही आएगा। कॉमन सेंस की बात है 1.25 को 2 से डिवाइड करूँगा तो 0.6 कुछ बनेगा तो वो छोटा ही है, ठीक है? तो लिमिटिंग रिएजेंट कौन हो जाएगा? बोलो। लिमिटिंग एजेंट कौन होगा? एमजी तो मैं क्या लिख सकता हूँ? ये मेरा क्या हो गया? लिमिटिंग रिएजेंट भाई दोबारा बोल रहा हूँ, जिसकी वैल्यू छोटी होगी, वो लिमिटिंग रिएजेंट होता है। आधे बच्चे अभी भी O2 बोल रहे थे, पता नहीं कौन सी दुनिया में घूम रहे हैं वो। अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो इसके हिसाब से मेरी रिएक्शन चलेगी। O2 को मुझे देखना भी नहीं है। ठीक है, मुझे O2 को देखना भी नहीं है। अब देखो, आ जाओ क्वेश्चन करते हैं अब इसको। मुझे पता है, दो मोल से बनता है दो मोल। ठीक है तो पहले तो ये मुझे बता दो, खत्म कौन हो जाएगा? ये खत्म हो जाएगा। लिमिटिंग एजेंट है तो खत्म ही होना ये बना कितना होगा? दो से बनता है दो तो 1.25 से कितना बना होगा? 1.25 मोल्स। इतनी बात है वो क्लियर है? सिंपल स्टोक्योमेट्री चलाइए, लिखना चाहते तो लिख लो। दो मोल से दो मोल बनता है तो एक मोल से कितना बनेगा? दो बाय दो। तो 1.25 मोल से कितना मिलेगा? बनेगा। दो बाय दो इंटू वन पॉइंट टू फाइव तो आंसर कितना बन जाएगा? 1.25 ठीक है मैं तुम्हें बड़ा बात तो मेथड भी बार बार बता देता हूँ। ठीक है, बोल, समझ गए, बोलो। बोलो क्लियर है? टाइम हो गया क्या? चलो बस इस क्वेश्चन को एंड कर लेते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन कर लो। ये मेरे 1.25 मोल्स आ गए। अब मुझे क्या करना है? इसके क्या निकाल लेना है? मास। इंटू क्या कर दूँगा? मोलर मास। एमजीओ का मोलर मास कितना होता है? 24 एमजी का। ध्यान रखना, इससे कोई मतलब नहीं है मोलर मास में। दोबारा बोल रहा हूँ, मोलर मास एक मोल का मास होता है तो इसको टू से मल्टीप्लाई ना कर देना। ठीक है 24 और यहाँ 16 कितना बन जाएगा? टू थ्री और यहाँ पे क्या आ जाएगा? फोर यही बनेगा। तो 1.25 point two five into forty कितना बन जाएगा? बोलो कितना बन गया? बोलो। 50 ग्राम्स ठीक है तो आंसर क्या हो जाएगा? 50 ग्राम्स। बोलो सबको चमक गया? बोलो सबको चमक गया? ठीक है तो बाकी करेंगे फिर।
ठीक है, एक दो क्वेश्चन है मैं अभी ग्रुप में डालूँगा, कल करने आने से पहले करके आने। नहीं बेटा वासु भाई मास मत करना इसको, पहले लिमिटिंग एजेंट निकालने के लिए मोल्स निकालने पड़ेंगे, पहले लिमिटिंग एजेंट निकालने के लिए मोल्स तो चाहिए ही चाहिए, उसके बाद वापस मास से करोगे उससे बेटर इसी से कर लो, मोल्स तो निकालने पड़ गए। ठीक है, ओके, तो मैं क्वेश्चन दूँगा, मुझे सेंड कर देना। ध्यान से सुनो, डीपीपी वन और जो टू मिली है ना वो नाइन टेंथ के लिए थी, मतलब जो नाइन टेंथ में तुमने पढ़ा उसका रिवीजन के लिए, उसका हमारे इससे लेना देना नहीं है, वो जनरल चीजें है, नहीं हो रही तो टेंशन ना लेना, वो बस एक तरह से तुम्हारी नाइन टेंथ में जो चीजें होती है उसकी रिवीजन थी। अगर तुमने नहीं पढ़ा, हमें पता नहीं पढ़ा, तो उसकी टेंशन ना लो, वो करा देंगे। उसका मोल कंसेप्ट से ऐसा कुछ लेना देना नहीं है, वो जनरल केमिस्ट्री आती है, ठीक है, मतलब इसका नाम क्या होगा, ये क्या होगा, वो क्या होगा, नाइन टेंथ की बातें हैं। तुम थर्ड डीपीपी से स्टार्ट कर देना अगर पहली दूसरी नहीं हो रही, ठीक है, उसको ढूंढ ढूंढ के कर लो, सीख ही जाओगे इस बहाने, ठीक है, उससे टेंशन ना लो कि वन और टू डीपीपी नहीं हो रही, ठीक है, तो डरने वाली बात नहीं है। आशुतोष गुरुकुल वालों को मिल जाएगी आज, टेंशन ना लो, गुरुकुल वालों को मिल जाएगा, सब मिलेगा।